नमस्कार, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए एक शानदार legal vacancy निकल के आ चुकी है जो कि हाई कोर्ट ऑफ पटना की तरफ से निकल के आई हुई है। और यहाँ पे जो है एज लिमिट कितनी दी गई है और कितनी पोस्ट है, आपको बता दें कि यहाँ पे लगभग 80 पोस्ट में जो है वैकेंसी है। और इसके लिए जो है लॉ ग्रेजुएट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, जो एलएलबी किए हैं उनको प्रीफरेंस यहाँ पे मिलने वाली है। और आपको बता दें कि इसके लिए आपको एक अच्छी खासी सैलरी भी मिलने वाली है। एज लिमिट क्या है, कैसे आपके यहाँ पे सिलेक्शन होने वाली है, इसके सिलेबस क्या है और इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी कितनी जमा करनी है, ये सब कुछ कवर करेंगे हम इस वीडियो में। तो इस वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखिए। आइए शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपको हम बता दें कि अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं, लॉ ग्रेजुएट हैं या एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं और लीगल जॉब की तलाश में रहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आइए शुरुआत करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ये जो है पटना हाई कोर्ट की तरफ से निकली जो इसकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन करने का जो डेट है आप यहाँ पे देखेंगे कि इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुकी है और इसके लिए आप जो है तीस छः दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर सकते हैं और दो सात तक जो है इसकी जो एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है उसे आप यहाँ पे जमा कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि टोटल जो है साठ पोस्ट में जो वैकेंसी है वो जो है Translator की वैकेंसी है और बाकी के जो बीस पोस्ट है यहाँ पे जो है Translator-cum-Proof Reader की वैकेंसी निकल करके आई हुई है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो है वैकेंसी का यहाँ पे कितनी पोस्ट जो है किस कैटेगरी में दी गई है वो सारी चीज़ सारी डिटेल्स जो है यहाँ पे दी गई है, जिसे कि आप यहाँ पे इस टेबल में देख सकते हैं। आपको बता दें कि इसके लिए जो सैलरी आपको यहाँ पे ऑफर की जा रही है वो जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक की सैलरी आपको यहाँ पे ऑफर की जा रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार सैलरी आपको यहाँ पे ऑफर की जा रही है। और जो पोस्ट है Translator और Translator-cum-Proof Reader की वैकेंसी है। और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दी गई है आप उसे यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि इसके लिए जो Translator है और Translator-cum-Proof Reader की जो रिक्रूटमेंट है इसके लिए वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जो कि इंडियन सिटीजन हो। एज लिमिट की बात करें इस पोस्ट के लिए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो एज लिमिट दी गई है यहाँ पे, तो जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं Translator या Translator-cum-Proof Reader के लिए, उनकी एज जो है कम से कम अठारह साल होनी चाहिए, अठारह साल से कम नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आपको बता दें कि यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस के जो मेल कैंडिडेट हैं उनको जो मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है वो जो है थर्टी सेवन रखी गई है। वहीं जो है अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस जो कैंडिडेट हैं उनको जो है चालीस साल का यहाँ पे मैक्सिमम एज लिमिट जो है यहाँ पे दे रखी गई है। उसी के अलावा उस उसी तरह यहाँ पे आप देखेंगे बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी और जो अदर डिसेबल जो कैंडिडेट हैं उन सबके जो एज लिमिट जो मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस टेबल में। इस पोस्ट के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या चाहिए जिसके आधार पे आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे, तो आप जो है ग्रेजुएट होने चाहिए और ग्रेजुएशन में आपके जो है इंग्लिश एक सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है और उसमें जो है आपका इंग्लिश अगर सब्जेक्ट है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही हिंदी का नॉलेज जो है यहाँ पे ज़रूरी रखी गई है।
उसके अलावा आप यहाँ पे देखेंगे कि एक और सर्टिफिकेट की मांग की गई है, जो कि है डिप्लोमा या certificate at least six month course in computer application from a recognised university. यानी कि आपने जो है कोई भी कंप्यूटर एप्लीकेशन का कोई भी प्रोग्राम किया हुआ है, जैसे कि आपने अगर डीसीए किया हुआ है, एडीसीए किया हुआ है छः महीने का या छः महीने से ज़्यादा का, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। उसके अलावा आप यहाँ पे देखेंगे कि चौथे नंबर पे दिया हुआ है preference will be given to candidate having law degree. तो जिन कैंडिडेट के पास में जो है लॉ की डिग्री है उनको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलने वाली है। अगर आप एक लॉ ग्रेजुएट हैं, आपके पास लॉ की डिग्री है, तो आप इस पोस्ट के लिए डेफिनेटली अप्लाई जरूर कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। और यहाँ पे जो इनके पास लॉ की डिग्री है उनको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलने वाली है। किस कास्ट को कितनी परसेंट रिजर्वेशन यहाँ पे दी गई है वो आप यहाँ पे इस टेबल में देख सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे शेड्यूल कास्ट को यहाँ पे सोलह परसेंट, वहीं शेड्यूल ट्राइब को एक परसेंट और ईबीसी को अठारह परसेंट और बैकवर्ड क्लास को बारह परसेंट और ई डब्ल्यू एस जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं उनको जो है दस परसेंट यहाँ पे रिजर्वेशन दी गई है। तो ये सारे जो बिहार के जो कैंडिडेट हैं, जो बिहार के स्टूडेंट हैं, जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, उन सबको यहाँ पे इसकी फ़ायदा होने वाली है। उसी प्रकार जो है वोमेन कैंडिडेट को पैंतीस परसेंट और जो डिसेबल कैंडिडेट है उनको जो है चार परसेंट का यहाँ पे रिजर्वेशन दिया गया है। अब इसकी सिलेक्शन की बात करें कि अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर देते हैं तो आपकी सिलेक्शन यहाँ पे कैसे होगी, तो आपको बता दें कि इसके लिए आपको जो है रिटन टेस्ट आपको यहाँ पे देनी होगी। उसके अलावा जो आपकी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है वो चेक की जाएगी, जिसमें आपकी मिनिमम बीस वर्ड पर मिनट आपकी जो है स्पीड होनी चाहिए। उसके अलावा आपकी इंटरव्यू होगी और इन्हीं तीनों के आधार पे आपकी सिलेक्शन इस पोस्ट के लिए की जाएगी। यहाँ पे आप देखेंगे कि मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड भी दिया गया है, यानी कि आपको कम से कम इतनी मार्क्स तो लानी है, जैसे कि रिटन टेस्ट में आपको कम से कम फोर्टी परसेंट मार्क्स मार्क्स जो है आपको अचीव करनी होगी। उसी तरह कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट में भी आपको कम से कम फोर्टी परसेंट मार्क्स अचीव करनी होगी और इंटरव्यू में थर्टी परसेंट मार्क्स आपको जो है यहाँ पे लानी होगी, तभी आप इस पोस्ट के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। जो यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स दिया गया है उससे कम है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। उसी प्रकार आप इसके सिलेबस की बात करें तो इसकी सिलेबस जो है लेक्चर वन में दी गई है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट आपको जो है पढ़नी होगी। उसके अलावा एग्जामिनेशन फ़ी की बात करें तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो अनरिजर्व कैटेगरी है, बीसी है, ईबीसी है या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है, उनको ग्यारह सौ रुपये जो है अमाउंट यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी के रूप में जमा करनी होगी। और जो एस सी एस टी या जो डिसेबल कैंडिडेट है उनको यहाँ पे पाँच सौ पचास रुपये यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी के रूप में जमा करनी होगी। अगर आप बिहार के अलावा किसी अन्य स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये ही जमा करनी होगी, क्योंकि आप दूसरे स्टेट में जब एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हैं तो आप यहाँ पे जनरल में काउंट किए जाते हैं। इस पोस्ट के लिए जो एग्जामिनेशन सेंटर दी गई है उसे आप यहाँ पे देखेंगे कि जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो पटना, हाजीपुर और मुजफ्फरपुर में दिया गया है। अब इसके सिलेबस की बात करें अगर हम तो जो कि एनेक्चर वन में दिया गया है इसके सिलेबस के बारे में, तो ये जो सिलेबस है इसकी काफ़ी डिटेल में सिलेबस इसकी दी गई है। अगर इससे हम पूरा कवर करें तो काफ़ी समय लग जाएगा। वैसे आपको ऊपर ऊपर हम बता दें कि जो इसकी रिटन टेस्ट होने वाली है, रिटन एग्जामिनेशन जो होने वाली है, उसमें जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसके बाद जो है आपकी ट्रांसलेशन होगी, जो कि हिंदी से इंग्लिश और इंग्लिश से हिंदी जो है ट्रांसलेशन दी जाएगी। आप यहाँ पे देखेंगे कि टोटल जो है अस्सी नंबर का जो आपका क्वेश्चन होगा वो जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी और जनरल अवेयरनेस और लीगल नॉलेज से होगी। इसके लिए आपको पैंतालीस मिनट का समय दिया जाएगा। पंद्रह मिनट आपको जो है ओ एम आर सीट को जो है देखने में और उसमें आंसर शीट कैसे आप लिखेंगे इन सब के बारे में चेक करने के लिए दिया जाएगा टाइम।
और बाकी के साठ साठ मिनट जो है आपको मिलेगा हिंदी से इंग्लिश और इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेशन करने के लिए, यानी कि ओवरऑल आपको जो है तीन घंटे का समय आपको यहाँ पे मिलने वाली है। उसके अलावा आपको कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी जो टेस्ट होगी उसे आप यहाँ पे देख सकते हैं और इंटरव्यू का भी यहाँ पे दिया हुआ है, इस टेबल को आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है और इसके लिए अप्लाई करने का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया गया है, जहां से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और इसे आप डिटेल्स में पढ़ सकते हैं और डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करके आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे जो सिलेबस है इसकी काफ़ी डिटेल्स में सिलेबस यहाँ पे दी गई है, जिससे कि आप इस नोटिफिकेशन के जरिए जान सकते हैं। तो अगर इसके अलावा अगर आपको कोई और सवाल है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। जल्दी मिलते हैं एक और नए लीगल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।